अभी जो दिल्ली के पेपर में आया, लगभग सत्तर प्रतिशत दूध नकली दूध बिकता है। जिसके माँ के स्तन से दूध नहीं आता है, ये डेयरी का दूध लाकर अगर बच्चे को पिलाएगी तो वो बच्चे का हालत क्या होगा। मैंने कल एक उदाहरण बताया, एक सरकारी मिल्क डेयरी के अंदर आप लोग जानते होंगे नौसागर बोल के एक चीज होती है, एकदम एसिड से भरा हुआ होता है और उसको थोड़ा भी आपका जुआ में लगाएंगे तो जल जाएगा आपका जुआ पूरा। और एक डायरी के अंदर हजार लीटर दूध के अंदर दस रुपए का उसको डालकर उसको तीन हजार लीटर दूध बनाते हैं। अगर उस दूध को माँ अपनी चार महीने छह महीने के बच्चे को पिलाएंगे, जिसके गला पूरा परिपक्व नहीं हुआ रहता है, उसके ऊपर क्या दुष्परिणाम बनेंगे? केवल पैसे की ही कमाई है क्या? अपने बच्चों का जान मारकर, अपनी समाज की हत्या कर कर, अपनी क्षेत्र की पवित्रता को नाश कर कर। इसीलिए मेरी एक प्रार्थना है, हम जो भी काम करेंगे अन्य मनस्क होकर नहीं करेंगे, मजबूरी में नहीं करेंगे। कई बार मैं बैंकों में जाता हूँ, वो साढ़े तीन बजे से ऐसा घड़ी के तरफ देखते बैठते हैं सब बैंक वाले, कब घड़ी पाँच बजती है। महिलाएं बड़े होशियार होते हैं, उसी समय बाथरूम में जाते हैं, धो लेते हैं, कंघी कर लेते हैं, बैग तैयार कर लेके बैठते हैं, घड़ी कब खत्म होती। बैठे हैं बैंक में, चिंता चल रही है भागने की। तो अड़ी मनदवन भक्ति हमारे कन्नड़ में एक श्लोक है, वचन है शरण लोगों का, बोले सो जो पति जो है शराब पीता था और पत्नी जो है संत के चरणों को छूकर पूजा करके पादोदक करती थी, तो इस प्रकार ये दुविधा के मन में एक उधर खींचेगा तो एक इधर खींचेगा, तो ऐसा भक्ति भगवान तक नहीं पहुंचेगा। तो आज भारत के अंदर हम मंदिर में पुजारी बन के काम कर रहे हैं, तो भक्त को लगना चाहिए कितने लगन से ये आरती करता है, कितनी श्रद्धा से मंदिर को स्वच्छ रखा है। दुनिया में कुछ भी चले जाए, उस पुजारी के कारण मेरा मन मंदिर को जाने का होता है, उसके द्वारा वो सारी दुनिया को अपने मंदिर के तरफ आकर्षित कर सकता है। अगर आपका घर का छोटा सा जगह है, अच्छे फूल लगाइए, पेड़ लगाइए, पौधे लगाइए, आसपास के घर वालों को चार फूल दीजिए, क्या आनंद मिलेगा। तो इसीलिए ये जो हाथ दिया है, ये जो दिमाग दिया है, यह जो शरीर दिया है, भगवान काम करने के लिए दिया है, काम करने के लिए दिया है। श्रद्धा से काम करना चाहिए, बिना श्रद्धा का काम करना ये विनाशकारी होता है, खुद के लिए भी और देश और समाज के लिए भी।
ऐसे कई भयानक चीज़ मैं अपने जीवन में, जो वास्तव में आप सब लोग सहमति होंगे, आठ दस साल से समाज के काम करते करते ये चार पांच प्रकार के बीमारियां इस देश को लूटने में हैं। और कुछ लोग तो ऐसे होते हैं, आजकल क्या है, जिनकी आयु आजकल सरकार जो रिटायरमेंट एज बनाई है अट्ठावन साठ, आप रिटायर हो गए। रिटायर होते हैं घर में भी बीवी बच्चे बोलते हैं ये घर से बाहर निकल जाए, घर में रहेगा तो अपना काम नहीं बनेगा, तो वॉकिंग करो, सवेरे वॉकिंग करो, शाम को वॉकिंग करो। अब अब क्या है, नहीं हम रिटायर हुए हैं, रोज़ गार्डन में जाते हैं, आते हैं, बैठ के आते हैं। लेकिन भारत के अंदर रिटायरमेंट नहीं है। भारत की सोच अलग है। जो बच्चा जन्म लेता है छः साल तक उसको तो उसकी जन्मदिन मनाते हैं हम छठी तक, और उसका सुंदर मंगल बनाते हैं, वो उगता हुआ फल होता है। लेकिन पाश्चिमात्य देशों की सोच अलग है। छः साल का बच्चे को भी वो क्या बोलते हैं मालूम है? Are you are six year old, यानी बच्चा है छः साल का, छः साल का वो बूढ़ा हो क्या बोलते हैं। भारत में ऐसा नहीं है। दूसरा, कई बार हम अपनी जवानी उम्र से जोड़ते हैं, ये भी मूर्खता है। यहाँ पर जितने बूढ़े लोग उम्र से अच्छे बैठे होंगे, साठ के ऊपर के बैठे होंगे, सत्तर के बैठे होंगे, अस्सी के बैठे होंगे। मुझे एक बार याद है, उस समय अभी टीवी नहीं आया था, दिल्ली नगर के अंदर एक पंडित सातवलेकर नाम का एक बहुत बड़े विद्वान थे, लगभग पच्चीस साल पहले। मैं रेडियो सुन रहा था। पंडित सातवलेकर वेद के बहुत बड़े विद्वान, उनका एक सौ दो साल हुआ था, उनका बहुत बड़ा सम्मान हो रहा था और उस सम्मान का सादा रेडियो से, दिल्ली रेडियो से प्रसारण हो रहा था। मैं भी सुन रहा था। सब सम्मान हुआ, ग्रंथ का विमोचन हुआ, सब होने के बाद मंच से ये कहा गया उनसे, सातवलेकर जी आप बात कीजिए। तो वो पंडित सातवलेकर जी खड़ा होके बोलना चाहते थे। बाजू वाले बोलने गए, नहीं नहीं आप मत उठिए, बैठिए यहीं पर। तब पंडित सातवलेकर जो बोल रहे थे वो रेडियो का आवाज मैं सुना। वो क्या बोले मालूम है? बैठ कर तो बूढ़े लोग बात करते हैं। ये कितने उम्र में बोले पंडित सातवलेकर? एक सौ दो साल के उम्र में बैठ कर तो बूढ़े लोग बात करते हैं। उन्होंने बिना रुके बीस मिनट तक बात किया और उन्होंने कहा, जो वेद के अनुसार जीता है वो सौ साल तक कम से कम जवान बन के रहता है। इसीलिए हमारी जीवन की आयु नहीं तो हम तो बच्चे हो जाते हैं, जल्दी बूढ़े बन जाते हैं। कोई काम करने के लिए जवान है ही नहीं है। जवानी की हालत जवानी दर दर नौकरी के ढूंढने में, भटकने में बर्बाद करते हैं। आठ से अठारह साल तब तक बच्चा आ जाता है बगल में तो बूढ़े बन जाते हैं। देश का कौन काम करेगा? क्या होगा इस देश का? इसे हम गंभीरता से सोचना होगा। इसीलिए जिनकी आयु हुई है, मैं स्वयं के बारे में कहता हूं, मेरे जीवन के पहले साठ साल में मैंने क्या किया है, उससे दस गुना ज्यादा काम इस दस साल में किया है। अगर मैं भी रोज अपने मोहल्ले में वॉकिंग करते रहता तो मेरा जीवन बेकार चले जाता। मैं तो ये कहूंगा, जिनकी आयु साठ के ऊपर है वो पका हुआ फल है। पका हुआ फल में जो आनंद मिलता है वो कच्चा फल में नहीं मिलता है। तो इसीलिए जिनका उम्र हुआ है, ये केवल वॉकिंग के लिए नहीं है, हमारा सारा जीवन का अनुभव की थाती जो है, जो एक लड़का आठ दिन में दौड़ धूप के करता है, मैं एक टेलीफोन में कर सकता हूं। मेरा मित्र डॉक्टर है, कोई बीमार पड़ा है, मेरे बहने के कारण वो आएगा, किसी का जान बचाएगा। तो इसीलिए कोई भी इस देश में बूढ़ा नहीं है, ये मान के चलना चाहिए। जवानों के बारे में मेरा कहना ये है कि जो मैं डाटा बताता हूं आईआईटी का, भारत के अंदर, भारत के अंदर कुल सैंतालीस आईआईटी के कॉलेजेस हैं और इसमें से हर साल जो निकलते हैं, हर सौ लोगों में बिरानवे लोग, 92 पीपल दूसरे देश के कंपनियों में नौकरी करने जाते हैं। जमीन हमारा, पैसा हमारा, खर्च हमारा, सबसे ज्ञानी विद्यार्थी हमारे, सेवा किसकी? मल्टीनेशनल की। लेकिन मैं नौकरी को जाने से भी मना नहीं करूंगा। क्या तुम्हारी अस्मिता, भक्ति, श्रद्धा मां भारती से जुड़ा हुआ है? इसके बारे में तुम्हें सोचना होगा, सोचना होगा, सोचना होगा। अगर इस देश से मेरी नाता, इस मिट्टी से नाता नहीं जुड़ा है, मेरा यह नौकरी, मेरी ये तनख्वाह, मेरी ये कमाई, ये व्यर्थ है और एक प्रकार इस देश के प्रति मेरी गद्दारी होगी। ये बात हमारे मन में रहना चाहिए। आजकल आईएएस के लिए हमारे बच्चे क्यों लगाते हैं? सबसे मेधावी लड़के जाते हैं, हर साल सात लाख के करीब आईएएस परीक्षा देते हैं, उसमें पास होते हैं आठ सौ से हजार लोग। सात लाख लोगों में एक एक लड़का दो दो लाख रुपए कम से कम खर्च करता है आईएएस की तैयारी करने के लिए। लेकिन अभी मेरा एक मित्र आईएएस ऑफिसर है, वो बोलते हैं, Basavraji Patilji, जब देश आज़ादी मिला तो सौ में पचासी लोग ईमानदार आईएएस ऑफिसर थे, वो देश के प्रति वफादार थे। अब कैसा हो गया है, सौ में पचासी प्रतिशत बेईमान हो गए हैं, दस से पंद्रह प्रतिशत ईमान ईमानदार आईएएस है। अगर हमारा देश का सबसे बड़ा ज्ञानी इंटेलेक्चुअल आईएएस है, आईआईटी पढ़ाने वा, पढ़ने वाले हैं, अगर इनका ही मन पोल्यूटेड होगा, यही दूसरे की सेवा करेंगे, यही देश को बेच के डालेंगे, तो इस देश को कौन बचाएगा? हम लोगों को बहुत गंभीरता से अपने भविष्य के बारे में, अपने बच्चों को सपने संयोजकने के बारे में कहना होगा।